तो hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं bank nifty के ऊपर मंडे के लिए मेरे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, यहाँ से आगे मार्केट का क्या नेक्स्ट मूवमेंट हो सकता है, इन सब के ऊपर हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और इस चैनल के ऊपर अभी नए आए हैं, उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे निफ्टी, bank nifty के ऊपर डेली एनालिसिस वीडियो बनाती हूँ और शेयर मार्केट के रिलेटेड सारी अपडेट, सारी न्यूज़ आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। एक और इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, अगर आप निफ्टी bank nifty के इंडेक्स के ऑप्शंस में ट्रेड करना चाहते हो और डेली मिनिमम दो से तीन हजार तक का प्रॉफिट बनाना चाहते हो तो आप मेरा प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जिसकी फीस सिर्फ और सिर्फ फोर थाउजेंड रुपीज पर मंथ है। यहाँ पे आपको एफ एन ओ कॉल्स मिलते हैं, स्टॉक्स के ऊपर कॉल्स मिलते हैं, स्टॉक्स के इन्वेस्टमेंट के ऊपर गाइड मिलता है, आपको कौन से स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में ऐड करने चाहिए, fix stop loss and target दिया जाता है। तो ये सारे बेनिफिट्स तो मिलते ही है, साथ में लाइव मार्केट सपोर्ट भी मिलता है। तो आज ही प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप मेरा ज्वाइन कर लीजिएगा। इस यूपीआई आईडी पे आप पेमेंट सेंड कर सकते हो या फिर इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पैसे भेज सकते हो। सीट्स जो है वो जल्दी से फिल हो रही है और मैं कभी भी एंट्री क्लोज कर दूंगी। और अगर आप सोच रहे हो कि दो दिन मार्केट बंद है तो अगर हम आज लेते हैं, कल लेते हैं तो एक दिन दो दिन वेस्ट जाएगा, तो ऐसा नहीं है। जब भी मार्केट चालू होगा अभी तभी से आपकी मेंबरशिप चालू होगी, यानी कि आज, कल और परसों जो भी लोग ऐड होंगे उनकी मेंबरशिप मंडे से चालू होगी और आपका एक्सपायरी डेट रहेगा फोर्थ नवंबर का। तो ये बात भी ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे मैं आपको कॉल्स देती हूँ और ये जो पब्लिक टेलीग्राम है जहाँ पे मैं आपको डेमो कॉल एवरीडे प्रोवाइड करती हूँ, आज भी मैंने एक डेमो कॉल प्रोवाइड किया था जिसने आसानी से फिफ्टीन से ट्वेंटी मिनट के अंदर फिफ्टी प्लस पॉइंट्स का प्रॉफिट करवा दिया था। तो यहाँ पे सिर्फ मैं बाइंग प्राइस बताती हूँ, स्टॉप लॉस और टारगेट पब्लिक टेलीग्राम पे नहीं मिलता है, वो आपको प्रीमियम टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा। और यहाँ पे अगर आप सोच रहे हो कि हम लोग हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होंगे तो ऐसा नहीं है। कल मैंने एक ट्रेड गलत दिया था, मतलब लॉस हुआ था उस ट्रेड के अंदर, लेकिन उसके बाद में चारों के चारों ट्रेड हमारे प्रॉफिटेबल हुए हैं। वैसे ही एवरी डे आपको अगर एक भी ट्रेड नुकसानदायक होता है तो बाकी के ट्रेड आपको प्रॉफिटेबल होते हैं। तो यहाँ पे कोई भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है, तो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट जो है आप उनके पास जा सकते हो। मैं मेरा अगर प्रॉफिट का रेशियो दिखाऊं तो आप 80 टू 90 परसेंट यहाँ पे प्रॉफिट बना सकते हो एक महीने के अंदर। अगर आप प्रॉपर ट्रेडिंग करते हो, रूल्स फॉलो करते हो, तो आप डेली मिनिमम अगर आपका कैपिटल बहुत ज़्यादा है तो 10 से पंद्रह हज़ार तक का प्रॉफिट भी बना सकते हो, और वो भी एक से दो ट्रेड के अंदर ही, बाकी के ट्रेड की आपको ज़रूरत ही नहीं है। तो यहाँ पे इम्पॉर्टेंट ये है कि पेशेंस और रूल्स को फॉलो करना, तभी आप मार्केट के अंदर प्रॉफिट बना सकते हो। अगर आप स्टॉप लॉस के अलावा एग्जिट करते हो, उससे पहले एग्जिट करते हो क्योंकि मार्केट गिर रहा है, तो ऐसा नहीं होता है। मार्केट कभी कभी एक पॉइंट स्टॉप लॉस का भी रख लेता है और वहां से फिर से हमें रिकवरी देखने को मिलती है। तो ये बात बताने के लिए मैंने आपको बताई कि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट कोई भी नहीं है इस मार्केट के अंदर। अगर कोई है तो वेल एंड गुड, मुझे भी बताओ भाई ऐसा कोई है, क्योंकि मार्केट के अंदर भी पॉलिटिक्स होती है। तो अगर मैं स्क्रीनशॉट आपको दिखाऊं तो आपको इस पब्लिक टेलीग्राम के आईडी पे सारे स्क्रीनशॉट मिल जाएंगे। मैं जो भी डेली ट्रेड देती हूँ और जिन्होंने भी ट्रेड लिए हुए होते हैं, प्रॉफिट्स का स्क्रीनशॉट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और मेन जो इम्पोर्टेंट बात है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि डेमो कॉल्स प्रोवाइड कीजिएगा, तो इसीलिए एवरीडे एक डेमो कॉल मैं यहाँ पे प्रोवाइड करती हूँ। तो इसके ऊपर से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपको प्रीमियम टेलीग्राम में कैसे कॉल्स मिलेंगे। तो I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। पेमेंट हो जाने के बाद आप मुझे मेरे मेल आईडी पे स्क्रीनशॉट और अपना नंबर जो है वो सेंड कर दीजिएगा। मेल आईडी आपको यहाँ पे मिल जाएगा और इस पब्लिक टेलीग्राम की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो bank Nifty के साथ। तो bank Nifty की क्लोजिंग कहाँ पे आई है, तो thirty seven thousand two twenty five के पास निफ्टी बैंक जो है वो बंद हुआ है। कल मैंने क्या बात कही थी आपसे कि निफ्टी बैंक के चांसेस है यहां से थर्टी सेवन थाउजेंड तक जाने के, और आज तो निफ्टी बैंक ने उससे नीचे की हमें गिरावट दिखाई थी। Thirty six thousand eight seventy six तक निफ्टी बैंक आज गिरते हुए हमें दिखाई दिया था। तो आज निफ्टी बैंक के अंदर गैप डाउन ओपनिंग हुई, जिसके बाद से निफ्टी बैंक ने आज लो किया था thirty six thousand eight seventy six का।
लेकिन वहां से ज्यादा नीचे नहीं गया और एक अच्छी खासी रिकवरी हमें उसके बाद में throughout the session bank Nifty के अंदर आती हुई दिखाई दी। और निफ्टी बैंक ने फिर से एक बार ट्राई किया था 37,300 और 350 के रेजिस्टेंस के ऊपर जाने के लिए, लेकिन नहीं हो पाया। और फिर जाके निफ्टी बैंक के अंदर हमें गिरावट फिर से आती हुई दिखाई दी, जो निफ्टी बैंक को 37,000 और 37,100 के बीच में रोक के रखा। और उसके बाद में कंसोलिडेशन होने के बाद फिर से एक बारी अच्छी खासी मूव हमें देखने को मिली और निफ्टी बैंक ने फिर से ट्राई किया 300 के ऊपर जाने का, लेकिन नहीं हो पाया। और अभी क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 37,225 के पास क्लोजिंग मिली है, तो 200 पॉइंट्स नीचे गिरकर निफ्टी बैंक बंद हुआ है। डेली चार्ट के ऊपर देखें तो देखिए Nifty bank successfully closing basis के ऊपर 37,000 का लेवल होल्ड रख रहा है। और अगर हम लोग देखें तो क्या बॉटम बन चुका है, तो ये अभी हम लोग नहीं कह सकते। मंडे को अगर निफ्टी इस लो को मैनेज करता है, इस लो से नीचे नहीं जाता है और इससे ऊपर की ट्रेडिंग करता है, तो यहाँ से रिकवरी पॉसिबल है। फिर से एक बारी निफ्टी बैंक हमें 37,700 और 38,000 की रेंज में जाता हुआ दिखाई दे सकता है। ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो है वो 38,000 के ऊपर है कॉल साइड में। सेकेंड हाईएस्ट की बात करें तो 37,500 के ऊपर है। तो ये बात मैंने कल भी कही थी कि अभी निफ्टी बैंक के लिए अपसाइड के लिए 37,500 का रेजिस्टेंस बनेगा। अगर इसके ऊपर निफ्टी बैंक नहीं जाता है तो यहाँ से गिरावट बढ़ने के चांसेस है। ये मैंने बात आपको कल ही कही थी। आज भी निफ्टी बैंक ने इसके ऊपर की क्लोजिंग नहीं दी है, तो यहाँ से थोड़ा केयरफुली ट्रेड कीजिएगा। अगर आज का लो ब्रेक होता है तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें स्ट्रेट फॉरवर्ड 36,500 और 36,000 के तरफ भी गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। पुट साइड में भी अगर देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट हमें 37,000 के ऊपर दिख रहा है। पुट साइड में कॉन्ट्रैक्ट्स की एडिंग भी हमें 37,000 के ऊपर हुई दिखाई दे रही है। तो जब तक क्लोजिंग बेसिस के ऊपर 37,000 को मैनेज कर रहा है निफ्टी बैंक, अच्छी बात है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि ज्यादा टाइम तक ये लेवल होल्ड होगा। अगर कल निफ्टी बैंक हमें 37,300 के ऊपर की ओपनिंग देता है तो ही पॉसिबिलिटीज है 500 और 600 के जोन में जाने के निफ्टी बैंक के, क्योंकि गैप अप ओपनिंग होने से ही फायदा रहेगा मार्केट को। अदरवाइज कंसोलिडेटिव मार्केट रहा तो 37,000 फिर से ब्रेक होने के चांसेस बने हुए हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करें यहाँ से तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो रहेगा निफ्टी बैंक के लिए यहाँ से वो रहेगा 37,150 का लेवल। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 37,050 का लेवल और उसके बाद में 36,850 का लेवल। अगर 850 ब्रेक होता है तो यहाँ से मेजर डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है निफ्टी बैंक के अंदर, जो निफ्टी बैंक को 36,550 के तरफ लेके जाएगा। अपसाइड की बात करें तो अपसाइड के लिए फर्स्ट जो रेजिस्टेंस रहेगा वो रहेगा 37,350 का लेवल। अगर ये पार कर लिया तो 37,510 और 650 का लेवल निफ्टी बैंक के लिए रेजिस्टेंस का काम करता हुआ हमें दिखाई देगा। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं निफ्टी बैंक के लिए, तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लीजिएगा। सो, अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना, वीडियो अगर बहुत ज्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ, जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सब के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.